Guys welcome to coding Gyan. कोई भी वेबसाइट आप खोलोगे, अगर वहाँ का आपका जो कंटेंट है वो ही अट्रैक्टिव नहीं है, तो आप उस वेबसाइट को स्क्रॉल डाउन या स्क्रॉल अप क्यों करोगे आखिर? तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने जो पेज पर जो टेक्स्ट को डिस्प्ले करवाते हैं उसे कैसे हम shadow दे सकते हैं, या जो अगर कई बार आपने बॉक्सेस भी डिस्प्लेड होते हैं आपके वेब पेज पर, उसको कैसे shadow दे सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम शेडोज़ को देना सीखेंगे अपने कंटेंट को, प्लस हम ये भी देखेंगे कि कैसे हम कार्ड्स को क्रिएट कर सकते हैं यूजिंग box-shadow. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी आपको पेज पर कुछ कंटेंट शो हो रहा है और ये मेरा इसका कोड है जहाँ पर मैंने कुछ कलर प्रॉपर्टी दे रखी है, फॉन्ट साइज दे रखी है और ये मेरा यहाँ पर बॉडी के अंदर जो मेरा कोड है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको कुछ shadow अप्लाई करना सीखेंगे, यानी कि text-shadow की बात करने जा रही हूँ मैं। तो मुझे उसके लिए यहाँ प्रॉपर्टी देनी होगी text-shadow. और अब अगर मैं चाहती हूँ कि जो मेरी shadow की डायरेक्शन है वो लेफ्ट या राइट में जाए, टॉप या बॉटम में जाए, तो उसके लिए मुझे हॉरिजॉन्टल कुछ वैल्यू देनी होगी और वर्टिकल वैल्यू देनी होगी, जो कि हमारी एसेंशियल है text-shadow में देनी। तो हॉरिजॉन्टल वैल्यू अगर मैं देती हूँ टेन पिक्सल और वर्टिकल को भी मैं दूंगी टेन पिक्सल, और ये मैंने पॉजिटिव वैल्यूज़ दी हैं। तो अब आपको दिख रहा होगा कि जो मेरी हॉरिजॉन्टल ये जो shadow की डायरेक्शन है वो मेरी लेफ्ट में जा रही है, है ना, और वर्टिकल की डाउन में जा रही है। अब यही अगर मैं यहाँ नेगेटिव वैल्यूज़ आपको दे के दिखाती हूँ कि क्या फ़र्क पड़ता है। देखिए वर्टिकल को मैंने वैल्यू दे दी नेगेटिव और मैं इसकी पिक्सल्स को भी बढ़ा देती हूँ, तो आपको दिखा ना कैसे अब ये ऊपर चली गई है मेरी shadow वर्टिकल डायरेक्शन में। अब हम क्या करेंगे, इसको भी नेगेटिव वैल्यू देंगे, हॉरिजॉन्टल वैल्यू को भी। तो देखिए अब ये राइट में चली गई है। तो ये फ़र्क होता है हमारा क्या कहते हैं पॉजिटिव वैल्यू को देने में और नेगेटिव वैल्यू को देने में। अब आपको इतना फ़र्क तो समझ आ ही नहीं रहा होगा कि यहाँ कलर भी सेम है। तो अब मैं shadow को कुछ कलर देना चाहती हूँ जो कि ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि अगर हमें यहाँ पर वैल्यूज़ देनी है। जो मेन चीज़ होती है वो होती है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल वैल्यू। अब हम इसको कलर दे देते हैं ग्रीन। तो अब देखिए आपको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा कि ये मेरी shadow है। अब अगर हम चाहते हैं कि अपनी shadow को थोड़ा सा, मतलब कि चाहते हैं कि शार्प ना दिखे, थोड़ी सी ब्लर दिखे, धुंधली दिखे, तो उसके लिए मुझे यहाँ कुछ वैल्यू देनी होती है कलर के बाद। जैसे कि मैं यहाँ कलर के बाद वैल्यू दे देती हूँ फाइव पिक्सल। कलर के बाद नहीं देनी होती, कलर से पहले देनी होती है।
आप देख सकते हैं ना कि कैसे ब्लरी सा ये वेलकम गाइस मुझे यहाँ पीछे दिख रहा है। यही अगर मैं इस वैल्यू यहाँ बढ़ा दूँ थोड़ी सी फिफ्टीन पिक्सल कर दूँ तो देखिए बिल्कुल ही अब मुझे अपना टेक्स्ट दिख ही नहीं रहा है। और यही अगर मैंने वैल्यू को कर दिया ज़ीरो पिक्सल तो अब अब मुझे बिल्कुल शार्प कंटेंट दिखेगा। तो ये ऑप्शनल है दोनों वैल्यूज़, कलर भी और ब्लर वैल्यू भी। अब हम मल्टी कलर्ड शेडो देना सीखेंगे। उसके लिए मैं यहाँ से ये हटा देती हूँ जो भी मैंने टाइप किया हुआ है। और हमें ये बात ध्यान रखनी है कि अगर जहाँ पे भी हम मल्टीपल शेडोज़ देना चाहते हैं उसके लिए हमें कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ देनी होती हैं। और मैं अभी कलर को भी यहाँ चेंज करूँगी जो मैंने रेड दे रखा था, कलर दे देती हूँ मैं वाइट। और अब हम हॉरिजॉन्टल को वैल्यू देने देंगे one pixel, vertical one pixel, blur यानी कि थोड़ा सा धुंधला दिखाने के लिए अपने कंटेंट को टू पिक्सल, और कलर मैं क्या दूंगी, ब्लैक कलर दे रही हूँ। अब हम कॉमा देंगे अपना दूसरा मतलब शेडो को दूसरा कलर देने के लिए। हॉरिजॉन्टल को वैल्यू ज़ीरो, वर्टिकल को ज़ीरो, ब्लर ब्लर को वैल्यू दी मैंने ट्वेंटी फाइव पिक्सल और कलर दिया ब्लू। अब हम थर्ड कलर देंगे, मतलब कि ज़ीरो दिए हॉरिजॉन्टल को, वर्टिकल को भी ज़ीरो, फाइव पिक्सल ब्लर को वैल्यू और डार्क ब्लू कलर दिया। तो अब आप देख सकते हैं कैसे यहाँ मुझे मल्टी कलर्ड शेडो यहाँ पर दिख रही है और कितना सुंदर लग रहा है ये दिखने में। सिमिलरली आप और भी कलर दे सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर ग्रीन कलर दे दूँ तो ये इतना फ़र्क नहीं आया क्योंकि ये शेडो था। अगर यहाँ कलर चेंज कर दें हम, जैसे कि पिंक कर दिया मैंने, तो अब आपको दिख रहा होगा। तो वो तो हम अपनी सूटेबिलिटी के हिसाब से कलर्स दे सकते हैं, जैसे भी हम कंटेंट को डिस्प्ले करवाना चाहते हैं अपने पेज पर। आपने ये देखा कि कैसे हम अपने टेक्स्ट को शेडो दे सकते हैं, बट अगर मैं सिंपल एक क्या कहते हैं एक प्लेन बॉर्डर देना चाहती हूँ अपने टेक्स्ट को विदाउट एनी शेडो, तो वो भी हम text-shadow प्रॉपर्टी की हेल्प से दे सकते हैं। तो वो कैसे देंगे, यहाँ से मैं कलर येलो दे देती हूँ पिंक को हटाकर, और हॉरिजॉन्टल को मैंने जैसे कि वैल्यू दे देती हूँ माइनस वन पिक्सल, जिससे कि लेफ़्ट की तरफ अब मेरी शेडो जाएगी। मतलब शेडो तो आएगी ही नहीं क्योंकि मैंने अभी अभी भी आपको बताया, बट फिर भी हम वैल्यूज़ देंगे। वर्टिकल को ज़ीरो दे देते हैं और यहाँ ब्लैक कलर दिया और यहाँ से ब्लरनेस को हटाया मैंने। सिमिलरली मैंने यहाँ वर्टिकल को वैल्यू दे देती हूँ वन पिक्सल और यहाँ ब्लैक कलर दूंगी मैं फिर से।
तो ये एक सिंटेक्स है हमारा, अगर हम बॉर्डर प्लेन बॉर्डर देना चाहते हैं। यहाँ मैंने माइनस वन पिक्सल दी, ये मैंने यहाँ से फाइव पिक्सल हटाया, यानी कि ब्लरनेस हटाई और अपना ब्लैक कलर दे दिया। तो देखिए आपको दिख रहा है ना एक प्लेन बॉर्डर मेरे कंटेंट के अराउंड विदाउट एनी शैडो। तो हम text-shadow का प्रॉपर्टी का यूज़ सिर्फ शैडो देने के लिए नहीं, इनफैक्ट एक प्लेन बॉर्डर देने के लिए भी कर सकते हैं। तो अब हम box-shadow की बात करेंगे कि कैसे हम अपने बॉक्सेस के पीछे एक शैडो इफेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं ये अपना एडिटर खोला और यहाँ पर अब हम कुछ विड्थ और हाइट देंगे अपने यहाँ पर कंटेंट को, जिससे कि मैं एक बॉक्स क्रिएट कर सकूँ। मैंने यहाँ विड्थ दे दी 300 पिक्सल और मैं कुछ हाइट दे दूँगी 100 पिक्सल और कुछ पैडिंग भी दे देती हूँ, जैसे कि 15 पिक्सल दे दी हमने। और मैं यहाँ से ये हटा देती हूँ जो मैंने कलर और text-shadow प्रॉपर्टी यहाँ दे रखी है। और अब हम यहाँ कुछ बैकग्राउंड कलर देंगे। बैकग्राउंड कलर को जैसे कि मैं वैल्यू दे देती हूँ कोरल, और हम देखते हैं कि क्या फ़र्क आया हमारे पेज पर। तो ये एक्चुअली ये इसका कंटेंट का थोड़ा सा साइज़ ज़्यादा है, मेरा फ़ॉन्ट साइज़ को मैं थोड़ा कम करूँगी। और अब हम इसको शैडो देंगे। तो उसके लिए मैं क्या करूँगी, यहाँ box-shadow प्रॉपर्टी दूँगी और जैसे हम उसके अंदर वैल्यूज़ देते थे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, इसमें भी हॉरिजॉन्टल ऑफसेट और वर्टिकल ऑफसेट हम वैल्यू देंगे। यानी कि अगर मैं चाहती हूँ कि मेरी जो शैडो है वो लेफ्ट में जाए या राइट में, टॉप या बॉटम। अब हॉरिजॉन्टल वैल्यू को जैसे जैसे कि मैंने टेन पिक्सल दी हॉरिजॉन्टल ऑफसेट को, और वर्टिकल को भी दे दी टेन पिक्सल। तो देखिए ये तो आपको अब शैडो दिख रही है ना यहाँ पर, ये आपको बाहर की तरफ दिख रही है। अब जैसे कि आप कलर यहाँ पर शैडो को कुछ देना चाहते हैं, जैसे कि आपको बताया ही है कि ये दोनों वैल्यूज़ तो ज़रूरी ही हैं देनी, कलर ऑप्शनल है जो कि text-shadow में था, जो कि यहाँ भी अप्लाई होता है। अब मैं कुछ कलर देती हूँ अपनी शैडो को, जैसे कि मैंने ग्रे दे दिया। तो देखिए अब आपको यहाँ ग्रे कलर दिख रहा है ना शैडो का। अब मैं थोड़ा सा ब्लर अगर कराना चाहती हूँ तो मेरे को यहाँ वैल्यू देनी होगी, जैसे कि मैंने फाइव पिक्सल दे दी ब्लर इफेक्ट जनरेट करने के लिए। तो आपको दिख रहा होगा कितना ये धुंधली सी शैडो मुझे यहाँ दिख रही है। बट ये क्या, आपको तो ये बाहर की तरफ दिख रही है अपने बॉक्स के, अब थोड़ी आप अंदर की तरफ क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कलर के बाद लिखना होता है इनसेट।
तो देखिए अब क्या हुआ, अब मेरे बॉक्स के अंदर मुझे ये शेडो क्रिएट हुई हुई दिख रही है। तो अब आप मल्टी कलर शेडो अगर जनरेट करना चाहते हैं तो जैसे कि हम text-shadow में करते थे वैसे ही अब इसमें हम करने जा रहे हैं। मुझे यहाँ कॉमा देना होगा और अब मैं वैल्यूज़ दे सकती हूँ, जैसे कि मैंने 20 पिक्सल दी और हॉरिजॉन्टल वर्टिकल को भी हमने ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी पिक्सल दी, और मैं ब्लर इफेक्ट को वैल्यू देती हूँ जैसे कि 10 पिक्सल, और कलर मैं यहाँ ग्रे की जगह कुछ और कर देती हूँ, जैसे कि रेड कर देती हूँ, और यहाँ मैंने कलर दे दिया ब्लू। तो अब आपको दिख रहा होगा ना यहाँ पर क्या दो कलर्स आपको मल्टी कलर्ड शेडो यहाँ पर दिख रही है। तो अब हम देखेंगे कि कैसे हम कार्ड्स जनरेट कर सकते हैं यूजिंग box-shadow प्रॉपर्टी। तो अभी मैं इस कंटेंट को यहाँ से हटा देती हूँ। ये मैंने कोड सेलेक्ट करा और यहाँ से हटा दिया स्टाइलिंग स्टाइल टैग में, और ये भी मैं यहाँ से हटा देती हूँ। और अब मैं हेडिंग दूंगी कार्ड्स। अब हम एक डिव टैग क्रिएट करेंगे अपना कंटेनिंग एलिमेंट, और इसके अंदर मैं एक, ये तो मेरा पेरेंट टैग है, इसके अंदर मैंने एक और चाइल्ड टैग अपना क्रिएट करा और उसके अंदर मैं कुछ हेडिंग दूंगी। हेडिंग दे दी और मैंने यहाँ 8 टाइप करा। अब क्या करेंगे हम, इसके ऊपर स्टाइलिंग अप्लाई करेंगे, तो उसके लिए मुझे यहाँ क्लास देनी होगी कुछ, जैसे कि मैंने सी दे दी और यहाँ मैं क्लास दे देती हूँ डी। अभी हम देखते हैं कि पेज पर कुछ डिस्प्ले हो रहा है या नहीं। तो अभी तो सिर्फ मुझे ये 8 डिस्प्ले हो रहा है। अब स्टाइलिंग करने से पहले मैं एक और डिव टैग यहाँ पर क्रिएट करूँगी और उसके अंदर हम एक पैराग्राफ टैग क्रिएट करेंगे और इसके अंदर टाइप करते हैं हेलो। तो अब जहाँ मैंने क्लास सी दे रखी है उसके ऊपर मैं स्टाइलिंग करने जा रही हूँ। कुछ विड्थ दूंगी मैं, 250 पिक्सल दी मैंने, और मैं अपने टेक्स्ट को सेंटर में अलाइन करना चाहती हूँ तो टेक्स्ट अलाइन को सेंटर वैल्यू दे दी। तो अब हम देखते हैं कि कुछ हो रहा है डिस्प्ले। तो अभी तो सिर्फ मेरा यहाँ हेलो डिस्प्ले हुआ। अब box-shadow को मैं कुछ प्रॉपर्टी, मतलब box-shadow को कुछ वैल्यू दूंगी। हॉरिजॉन्टल को वैल्यू दी 0, वर्टिकल शेडो को वैल्यू दे देती हूँ 4 पिक्सल और ब्लरनेस को वैल्यू देती हूँ 8 पिक्सल। और अब हम कलर देने जा रहे हैं आर जी बी ए फंक्शन का यूज़ कर करके। तो उसके लिए आप सी एस एस कलर्स वीडियो को रेफ़र कर सकते हैं जो चैनल पर हमारी डली हुई है।
तो मैंने रेड को वैल्यू दी ज़ीरो, ग्रीन को वैल्यू दी ज़ीरो, ब्लू को वैल्यू दी ज़ीरो, अल्फ़ा को वैल्यू देते हैं zero point two transparent effect generate करने के लिए। तो मैं दूसरा कलर देने जा रही हूँ, मतलब मल्टी कलर शेडो क्रिएट करने के लिए। तो मैंने कॉमा दिया, ज़ीरो वैल्यू दी हॉरिजॉन्टल को, वर्टिकल ऑफसेट को सिक्स पिक्सल, ब्लरनेस को वैल्यू दी ट्वेंटी पिक्सल। और अब आर जी बी ए जो फंक्शन है उसके अंदर अब हम क्या करेंगे, रेड को दी ज़ीरो, ग्रीन को ज़ीरो, ब्लू को ज़ीरो और अल्फ़ा को वैल्यू ज़ीरो पॉइंट वन नाइन। तो अभी हम अभी तो सिर्फ एक बॉक्स मेरा यहाँ पर मुझे दिख रहा है। तो अब बाकी स्टाइलिंग करने के लिए जो यहाँ क्लास मैंने डी दे रखी थी उसके ऊपर मैं कुछ बैकग्राउंड कलर दूंगी। मैं हेक्सा कोड दे देती हूँ four C A F five zero. और मैं कुछ अपने कलर दूंगी टेक्स्ट को, वाइट कलर, पैडिंग भी दे देती हूँ कुछ, टेन पिक्सल दे दी मैंने, और फॉन्ट साइज दूंगी मैं फोर्टी पिक्सल। और जो ये मैंने हेलो है इसके ऊपर भी स्टाइलिंग करनी है, तो यहाँ कुछ क्लास दूंगी, सी वन क्लास दे दी मैंने, और इसको पैडिंग दूंगी टेन पिक्सल। तो अब आपको दिख रहा होगा ये मेरा कार्ड बना हुआ है यहाँ पर यूजिंग box-shadow प्रॉपर्टी जो मैंने बना लिया है। तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि कैसे हम text-shadow और box-shadow अप्लाई कर सकते हैं अपने कंटेंट को पेज पर, प्लस हम कैसे कार्ड जनरेट कर सकते हैं with the help of box-shadow property. So thank you guys, hope so आपको ये वीडियो अच्छी लगी। तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना।